बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Let's Prepare. आज हम पढ़ेंगे General Knowledge के MCQs और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQs हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि जो आपके एग्ज़ाम्स होने वाले हैं उनमें आपके लिए बेनिफिशियल साबित होंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सब लोगों को रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो let's begin. First MCQs, Russo Japanese war was fought during. Russo Japanese war जो है ये किस साल में लड़ी गई थी? तो ये 1904 से 1905 तक लड़ी गई थी रूसो जापानीज़ वार। और ये जो रूसो जापानीज़ वार है ये दो एम्पायर्स के दरमियान लड़ी गई थी, एक था रशियन एम्पायर और दूसरा था जापानीज़ एम्पायर। ये इन दोनों एम्पायर्स के दरमियान लड़ी गई थी Russo Japanese war. Question number 2, US declared independence from England in United States of America ने अपनी आज़ादी इंग्लैंड से कब डिक्लेयर की थी, किस साल में डिक्लेयर की थी? तो इन्होंने डिक्लेयर की थी 1776 में। 1776 में अमेरिका ने अपनी आज़ादी डिक्लेयर की थी इंग्लैंड से। Next one, who was the first chancellor of Germany? Germany का पहला चांसलर कौन था? तो जर्मनी का पहला चांसलर ओटो वॉन बिस्मार्क था। ओटो वॉन बिस्मार्क जो थे ये जर्मनी के पहले चांसलर थे। Question number 4, battle of Hastings was fought in. Battle of Hastings जो है ये कब लड़ी गई थी? तो बैटल ऑफ हेस्टिंग्स लड़ी गई थी 1066 में, 1066 में ये बैटल ऑफ हेस्टिंग्स लड़ी गई थी, लड़ी गई थी। Question number 5, who wrote the book Gandhi and Stalin? Gandhi, Gandhi and Stalin book जो है ये आ, किसने लिखा था या इस बुक के कौन आथर कौन थे? तो ये लुइस फिस्कर थे, गांधी एंड स्टालिन बुक के author Louis Fisker. Next one, a famous novel Pride and Prejudice is written by. एक मशहूर नावल है प्राइड एंड प्रेजुडाइस, इस ये आ, किसने लिखा है? तो ये लिखा है जेन ऑस्टन ने। Question number 7, which gulf separates Yemen from Somalia? कौन सा गल्फ है जो कि यमन को सोमालिया से अलग करता है? तो ये गल्फ ऑफ एडन है जो कि यमन को सोमालिया से अलग करता है। Question number 8, what was the old name of PIA? Pakistan International Airline का पुराना नाम क्या था? तो पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन का पुराना नाम ओरिएंट एयरवेज था। और ये जो ओरिएंट एयरवेज है ये बनी थी 1946 में बनी थी ओरिएंट एयरवेज। और पाकिस्तान बनने के बाद ये पाकिस्तान में आई गई और इसका जो नाम है या इसको जो मर्ज किया गया था वो किया गया था 1955 में।
Question number 9, China unveils world's first artificial intelligence male news anchor named. China ने दुनिया का पहला जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो मेल न्यूज़ एंकर बनाया है इन्होंने, तो उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है क्यू हाउ। क्यू हाउ इसका नाम है, जो कि चाइना ने दुनिया का सबसे पहला artificial intelligence male news anchor बनाया है। Question number 10, which city of Pakistan is called the California? Pakistan के कौन से शहर को कैलिफोर्निया कहा जाता है? तो ये सरगोधा है जिसको कैलिफोर्निया कहा जाता है। Question number 11, who is the author of the book the Discovery of India? Discovery of India book के ऑथर कौन है? तो इस मशहूर बुक के ऑथर जो है ये जवाहरलाल नेहरू है। जवाहरलाल नेहरू है इस बुक के author, the Discovery of India. Question number 12, G M T stands for. G M T का जो है फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म है Greenwich Mean Time. Greenwich Mean Time G M T का फुल फॉर्म है। Question number 13, the Harvard University was established in which year? Harvard University किस साल में बनाई गई थी? तो ये बनाई गई थी 1636 में, 1636 में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी बनाई गई थी, जो कि है कैम्ब्रिज मसाचुसेट्स में। कैम्ब्रिज मसाचुसेट्स में ये हार्वर्ड यूनिवर्सिटी है। Question number 14, who was the first Pakistani bowler to take 14 wickets in a test match? वो कौन सा पहला पाकिस्तानी बॉलर है जिसने एक मैच में, टेस्ट मैच में चौदह विकेटें ली थी? तो ये इमरान खान है। Question number 15, what was the first country to recognise the US as the independent? वो कौन सा पहला मुल्क था जिसने अमेरिका को एज ए इंडिपेंडेंट आज़ाद मुल्क तस्लीम किया था? तो ये मराकश थे जिसने सबसे पहले अमेरिका को एज आज़ाद एक रियासत तस्लीम किया था। Question number 16, which city is called the city of bazaars? वो कौन सा शहर है जिसको सिटी ऑफ बाजार्स कहा जाता है? तो ये कायरो है जिसको सिटी ऑफ बाजार्स कहा जाता है, Cairo Egypt. Question number 17, the famous shrine of Baba Farid, Fariduddin is located in which city? एक मशहूर दरगाह है बाबा फरीदुद्दीन की, ये किस शहर में है? तो ये पाकपतन में है। Question number 18, what was the old name of Sri Lanka? Sri Lanka का पुराना नाम क्या है? तो श्रीलंका का पुराना नाम सिलोन है।
Question number 19, the headquarters of UNHCR is located at. UNHCR का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसका जो हेडक्वार्टर है ये, अ, जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। जेनेवा स्विट्जरलैंड में है यूएनएचसीआर का हेडक्वार्टर। और यूएनएचसीआर का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका मतलब है United Nations High Commissioner for Refugees. United Nations High Commissioner for Refugees. Question number 20, first summit of OIC was held in which country? OIC Organisation of Islamic Cooperation की जो पहली समिट हुई थी ये कहाँ हुई थी? तो ये मुराकश में हुई थी। मुराकश में इसकी पहली समिट हुई थी। अ, अ, ये हुई थी फरवरी, अ, नाइनटीन, सॉरी, सितंबर 1969 में हुई थी। पहली समिट जो कि हुई थी रबात में, मुराकश के शहर रबात में हुई थी पहली समिट। और जो दूसरी समिट हुई थी, अ, ओआईसी की वो हुई थी, अ, लाहौर में। लाहौर में दूसरी समिट हुई थी फरवरी 1974 में। लाहौर में इसकी दूसरी समिट हुई थी जिसको लाहौर, अ, समिट भी कहा जाता है। लाहौर समिट भी कहा जाता है इसको, दूसरी समिट को। Question number 21, what is the capital of Sweden? Sweden का कैपिटल क्या है? तो स्वीडन का कैपिटल स्टॉकहोम है। Question number 22, the Crimean War in 1853 to 1856 was fought between. Crimean War जो कि लड़ी गई थी, अ, 1853 से 1856 तक, ये किन के दरमियान लड़ी गई थी? तो ये रशिया और टर्की के दरमियान लड़ी गई थी। एक्चुअली ये रशिया और, अ, जो अलायंस था ओटोमन एम्पायर का, ओटोमन एम्पायर और, अ, फ्रांस था, फ्रांस और यूके, ओटोमन एम्पायर, फ्रांस और यूके, ये अलायंस था जिसके, जिनके दरमियान लड़ी गई थी रशिया और ये alliance. Question number 23, which country has been declared as a World Heritage Site by UNESCO? वो कौन सा मुल्क है जिसको डिक्लेयर किया जा, किया गया है यूनेस्को की तरफ से वर्ल्ड हेरिटेज साइट? तो ये वेटिकन सिटी है। Question number 24, first person to go on both the poles, uh, north and south was. वो कौन स-, पहला शख्स था जो कि, अ, नॉर्थ और साउथ पोल दोनों पे गया था? तो ये रॉबर्ट स्वेन था।
Question number 25, the Kyoto Protocol is an international treaty which talks about. Kyoto Protocol, अ, जो कि एक इंटरनेशनल ट्रीटी है, ये, अ, किस चीज़ के दरमियान, अ, के जो है किस चीज़, अ, के लिए है? तो ये एनवायरनमेंट के लिए है। Question number 26, what is the width of the cricket pitch? Cricket pitch की जो विड्थ है ये कितनी होती है? तो ये 10 फीट होती है, 10 फुट होती है। Question number 27, when was Panama Canal officially opened? Panama Canal जो है ये ऑफिशियली इसको कब ओपन किया गया था, कब ऑफिशियली खोल-, खोला गया था? तो ये 1914 को ऑफिशियली खोला गया था पनामा कैनाल को। Next one, the first United States president who visited Pakistan. Pakistan में जो, जो कौन सा जो है पहला यूएस का प्रेसिडेंट था जिसने विजिट किया था? तो ये ड्वाइट डी आइजनहोवर थे जिन्होंने विजिट किया था पाकिस्तान में, अ, 1959 में। 1959 में इन्होंने विजिट किया था पाकिस्तान को। ये पहला, अ, अमेरिका का सदर था ड्वाइट डी आइजनहोवर जो कि पाकिस्तान में आए थे। Question number 29, in which year Japan changed her capital from Kyoto to Tokyo? किस साल में जापान ने अपना, अ, कैपिटल चेंज किया क्योटो से टोक्यो? तो ये 1868 में चेंज किया गया था। Question number 30 and the last one, the continent which has no desert. वो कौन सा कंटिनेंट है जिसमें कोई भी डेजर्ट नहीं है? तो ये यूरोप है जिसमें कोई भी डेजर्ट नहीं है, ये वाहिद कंटिनेंट है। Thank you so much. I hope कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इन्फॉर्मेटिव भी लगा होगा। आप प्लीज़ इसे अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ जो भी examinations की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल Let's Prepare को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much. अस्सलाम वालेकुम।